नमस्कार सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करता हूं। हम लोग रोज़ एग्रीकल्चर के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे आईसीआर हो, BHU, AFO, IBPS, agriculture TGT, PGT, UP CTET, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनसे संबंधित प्रश्नों को हम रोज़ाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं सबका हम agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करते हैं। आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है वो सॉयल साइंस यानी कि मृदा विज्ञान से रहेगी। इसके अंदर हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु अघुलनशील फास्फोरस को घुलनशील फास्फोरस में बदलने की सहायता बदलने में सहायक नहीं है। ठीक है, यहाँ देखेंगे नहीं शब्द आया है तो ध्यान पूर्वक क्वेश्चन को पढ़ के ही आंसर देंगे। ठीक है, ये पी टू ओ फाइव रहेगा। ठीक है, पी टू ओ फाइव है यानी कि फास्फोरस है, ये ध्यान देंगे। माइकोराइजा, स्यूडोमोनास, नाइट्रोजिनेज या बेसिलस पॉलीमिक्सा, इन चारों में से बताइए कौन सा इनकरेक्ट है, इसमें से नहीं बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे माइकोराइजा देख रहे हैं, इसको वेम के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, वेम कहते हैं। ये क्या काम करता है, सॉयल और रूट के बीच में सहजीवी का काम करता है। ठीक है, सहजीवी का काम करता है माइकोराइजा, इतना आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर तीन यानी कि माइकोराइजा, स्यूडोमोनास और बेसिलस पॉलीमिक्सा, ये तीनों करेक्ट हैं, ये इनकरेक्ट यानी कि नाइट्रोजिनेज है। इसलिए है क्योंकि नाइट्रोजिनेज जो होता है एक प्रकार का एंजाइम होता है। ठीक है, क्या होता है, एक प्रकार का एंजाइम होता है जो कि यह नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले जीवाणुओं में पाया जाता है और जो कि नाइट्रोजन को स्थिर करने का काम करता है, ये आप याद रखेंगे। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है पौधों के निर्माण में सर्वाधिक योगदान किस तत्व का है। ठीक है, तो ये बताएंगे किस तत्व का सर्वाधिक योगदान होता है पौधे के निर्माण के लिए। तो यहाँ पर सीधी सी बात जानेंगे कि संरचनात्मक जो तत्व होते हैं, ठीक है, संरचनात्मक पोषक तत्व जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। यानी कि कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया और नाइट्रोजन हो गया। अब इनकी मात्रा देख लेंगे कितनी कितनी पाई जाती है। यानी कि कार्बन की मात्रा 45% होती है, हाइड्रोजन की मात्रा 40% होती है, उसके बाद ऑक्सीजन की मात्रा 8% होती है, उसके बाद यहाँ पर नाइट्रोजन की मात्रा जो है एक पॉइंट जीरो से लेकर पाँच पॉइंट जीरो प्रतिशत होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेंगे, यानी कि सबसे ज़्यादा किसमें पाई जा रही है, तो सबसे ज़्यादा कार्बन के अंदर पाई जा रही है, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर नाइट्रोजन की मात्रा जान ही रहे वन पॉइंट जीरो से लेके फाइव पॉइंट जीरो परसेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है फलों और अनाजों को शीघ्र पकाने में सहायक पोषक तत्व कौन सा है? आयरन है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है या जिंक है? बात कर लेते हैं यहाँ पर आयरन की आई है, तो आयरन के बारे में जानेंगे कि श्वसन में सहायक होता है। आयरन क्या करता है? श्वसन में सहायक होता है, ये आपको याद होना चाहिए, श्वसन में सहायक होता है, सहायक होता है। उसके बाद दूसरा एक पॉइंट लिखेंगे, क्लोरोफिल में भी इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ठीक है। क्लोरोफिल में भी किसकी? आयरन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और नाइट्रोजन की बात कर लेते हैं तो नाइट्रोजन की अधिकता से क्या होता है? नाइट्रोजन की अधिकता से क्या हो जाएगा? तो ये आप लोग जानते हैं कि फसल जो होती है, फसल जो होती है ये देरी से पकती है, ठीक है, देरी से पकती है, ये आपको याद होना चाहिए। और इस अगर नाइट्रोजन की कमी हो गई तो नीचे की जो पत्तियां होती हैं येलो कलर में हो जाती हैं, ये भी आप याद रखेंगे। और यहाँ पर फास्फोरस शब्द आया है, तो फास्फोरस से क्या होगा? यानी कि फास्फोरस, फास्फोरस से जड़ों का निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ठीक है, जड़ों के निर्माण में, ये आपको याद रखना है। दूसरा रखेंगे ऊर्जा का प्रमुख स्रोत माना गया है, ठीक है, ऊर्जा का प्रमुख स्रोत माना गया है। और फास्फोरस ही, फास्फोरस को ही ऊर्जा की करेंसी भी कहा जाता है, ठीक है, ऊर्जा की करेंसी किसको कहा जाता है? फास्फोरस को कहा जाता है। यहाँ पर जेड, जेन, जेड एन आया है, यानी कि जिंक की, जिंक के बारे में भी जान लेंगे, यानी कि ये प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है, ठीक है, प्रोटीन संश्लेषण में भी ये सहायक होता है, कौन? यहाँ पर जेड एन। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है मृदा में अमोनिया को नाइट्राइट में बदलने में सहायक जीवाणु कौन सा है? नाइट्रोजिनेज, नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर या उपयुक्त सभी। तो इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए यूरिया है, ठीक है, यूरिया है, यूरिया किस रूप में होती है? ये एमाइड के रूप में होती है, ठीक है, एमाइड के रूप में होती है। दो भागों में इसको बांट सकते हैं, जैसे कह सकते हैं एन एच फोर धन एन के रूप में और एन ओ थ्री ऋण एन के, इस दो रूपों में ये बढ़ जाती है, इतना तो आपको याद होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर यानी कि जो एन एच फोर जो है, ठीक है, एन एच फोर जो है ये नाइट्रेट में बदलता है, ठीक है, किसमें बदलता है? नाइट्राइट में बदलता है, ये आपको याद होना चाहिए। नाइट्राइट में बदलने के लिए एक प्रकार का इसमें जीवाणु काम करता है, ठीक है, एक प्रकार का जीवाणु काम करता है, उस जीवाणु का नाम होता है नाइट्रोसोमोनास, ठीक है, क्या नाम होता है? नाइट्रोसोमोनास उसका नाम होता है, जो कि अमोनिया को नाइट्राइट में बदलता है। ये चीज़ आपको याद हो गया। एक बैक्टीरिया यहाँ पर चेंज किया, यानी कि अमोनिया को नाइट्राइट के रूप में चेंज किया। दूसरा जो है नाइट्राइट को ही किस रूप में चेंज कर दिया यहाँ पर, यानी कि नाइट्रेट के रूप में चेंज होगा, ठीक है, नाइट्रेट के रूप में चेंज होगा, यानी कह सकते हैं एन ओ थ्री, ठीक है। नाइट्राइट जो होता है नाइट्रेट में चेंज करेगा, लेकिन इसके लिए भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा दूसरा जीवाणु, ठीक है, उस जीवाणु का नाम होता है नाइट्रोबैक्टर, ठीक है, नाइट्रोबैक्टर। अब यहाँ पे नाइट अमोनिया को नाइट्राइट में चेंज चेंज कौन किया? नाइट्रोसोमोनास किया, और नाइट्राइट को नाइट्रेट में जो चेंज किया वो नाइट्रोबैक्टर किया, ठीक है। दो प्रकार के जीवाणु महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि नाइट्रोसोमोनास, बी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। क्वेश्चन नंबर यहाँ देखेंगे कि नाइट बी नाइट्रीकरण की क्षमता नहीं पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है बी नाइट्रीकरण की क्षमता किसके अंदर नहीं पाई जाती है, यहाँ पर नहीं पूछा है, तो देख लेते हैं ऑप्शन थायोबेसिलस, स्यूडोमोनास, नाइट्रोबैक्टर या एक्रो एक्रोमोबैक्टर। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बी नाइट्रीकरण क्या होता है इसके बारे में आप जानेंगे कि मृदा से नाइट्रोजन का हटना क्या कहलाता है, यानी कि मृदा से नाइट्रोजन का चाहे हट जाना, चाहे कम हो जाना, चाहे समाप्त हो जाना, ये हमारा विनाइट्रीकरण कहलाता है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, नाइट्रोबैक्टर, ठीक है, नाइट्रोबैक्टर। जिस प्रकार नाइट्राइट को नाइट्रेट में जो चेंज कर किया है, कौन चेंज करेगा नाइट्राइट से नाइट्रेट में, ये नाइट्रोबैक्टर कहता है जीवाणु। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर। क्वेश्चन नंबर छः आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है मृदा प्रोफाइल अधिकतम निक्षालन खंड को क्या कहा जाता है? निक्षेपण कहते हैं, अवक्षालन कहते हैं, सोलम कहते हैं या रेगो सोल्स कहा जाता है। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बात कर लेते हैं जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर अवक्षालन कहते हैं, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सोलन के बारे में जानते हैं, सोलम किसको कहते हैं, यानी कि ए प्लस बी जो संस्तर होते हैं उसको क्या कहते हैं, सोलम कहा जाता है। रेगोसोल्स क्या होता है, रेगोसोल्स के बारे में भी आपको जानना जरूरी है, यानी कि बिना संस्तर की जो मृदा होती है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं रेगोसोल्स। ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए, बिना संस्तर की मृदा जो होती है रेगोसोल्स कहलाती है, और ए और बी बी जो संस्तर होते हैं उसे सोलम कहते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है मृदा का स्वरूप होता है। ठीक है, आपको बताना है मृदा का स्वरूप क्या होता है। तो ये आपको मालूम होना चाहिए मृदा किस प्रकार होती है, मृदा जीवित होती है। ठीक है, और इसके बाद इसका जो निर्माण होता है ये किस प्रकार से होता है, धीरे धीरे इसका निर्माण होता है, ये आपको याद होना चाहिए। मृदा एक प्राकृतिक पिंड है। ठीक है, मृदा क्या है, मृदा एक प्रकार की प्राकृतिक पिंड है, ये आपको याद होना चाहिए। कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है मृदा क्या है, तो मृदा एक प्राकृतिक पिंड है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर, यानी कि द्विविमीय है, त्रिविमीय है या चतुर्विमीय है, तो क्या है, तो इसमें बी ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, मृदा क्या है, यानी कि त्रिविमीय है। ठीक है, त्रिविमीय है। त्रिविमीय से आप क्या समझते हैं, यानी कि मृदा की लंबाई भी होती है और मृदा की चौड़ाई भी होती है और मृदा की ऊंचाई भी होती है। ठीक है, इसी को क्या कहा गया, इसी को कहते हैं त्रिविमीय। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। क्वेश्चन नंबर आठ आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है एक हेक्टेयर की पृष्ठीय मृदा का वजन कितना होता है, दो पॉइंट दो पाँच इंटू दस की पावर छः। ठीक है, ये दस की पावर छः रहेगा। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। ये किसमें रहेगा, तो ये भी आपको याद होना चाहिए, किलोग्राम में रहेगा। ठीक है, बी ऑप्शन है दो पॉइंट दो पाँच इंटू दस की पावर आठ। तीसरा ऑप्शन है तीन पॉइंट दो पाँच इंटू दस की पावर छः। ठीक है, दस की पावर छः। और चौथा ऑप्शन है तीन पॉइंट दो पाँच इंटू दस की पावर आठ। ये सब किलोग्राम में रहेगा, तो ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, दो पॉइंट दो पाँच इंटू दस की पावर छः किलोग्राम में। ठीक है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसको आप याद कर लेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। पृष्ठीय मृदा की जो गहराई होती है कितने सेंटीमीटर तक होती है, कभी-कभी ये भी पूछ लेता है, तो ये पंद्रह सेंटीमीटर तक होती है पृष्ठीय मृदा की गहराई। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर।
क्वेश्चन नंबर नौ आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है, भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्नलिखित में से किससे और किनसे संबंधित है? वेदिका कृषि से, वनोन्मूलन से या उष्णकटिबंधीय जलवायु से? ठीक है, उसके बाद यहाँ देखेंगे, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग सही कर उत्तर का चयन करिए। इसमें बताना है केवल एक और दोनों सही है, केवल दो सही है, केवल एक और तीन सही है, केवल एक और दो और तीन सही है। इन चारों में से बताना है कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर देखिए वेदिका कृषि आई। वेदिका कृषि को हम कंटूर फार्मिंग भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? कंटूर फार्मिंग के नाम से भी जाना जाता है, ये आप याद रखेंगे। कंटूर फार्मिंग जो होती है मृदा क्षरण को रोकती है। ठीक है, ये क्या काम करती है? ये मृदा क्षरण को रोकती है, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, कंटूर फार्मिंग मृदा क्षरण को रोकती है। उसके बाद यहाँ पर आया है वनोन्मूलन। ठीक है, वनोन्मूलन से आप क्या समझते हैं? यानी कि वनों की जो कटाई होती है उसको वनोन्मूलन कहते हैं। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सेकंड आंसर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि केवल बी केवल दो सही है, बी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। क्वेश्चन नंबर दस आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है चिकनी मृदा कणों की सतह होती है। ठीक है, आपको बताना है चिकनी मृदा की कणों की जो सतह होती है किस प्रकार की होती है, ऋणात्मक आवेशित होती है, धनात्मक आवेशित होती है, या इन पर कोई आवेश नहीं होता है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इन चारों ऑप्शन में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चिकनी मृदा को किस और नाम से कहते हैं? इसको क्ले के नाम से जाना जाता है। कभी-कभी चिकनी मृदा ना देकर क्ले दे दे, तब आपको दोनों चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, यानी कि ऋणात्मक आवेशित होता है। ठीक है, ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ए ऑप्शन राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखेंगे, क्वेश्चन कह रहा है यूएसडीए के अनुसार मृदा कणों को आकार के अनुसार कितने प्रकार में विभाजित किया है। ठीक है, चार, सात, दस या तीन, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूएसडीए का मतलब होता है, इसको पूरा नाम भी आपको याद होना चाहिए, यूएसडीए इसका मतलब होता है United State of America Department of Agriculture. ठीक है, इसका पूरा नाम होता है, तो ये दोबारा सुन लेंगे, United State of America Department of Agriculture इसको कहा जाता है। तो इसको याद रखेंगे। तो इन्होंने इसको कितने भागों में बांटा है? तो इन्होंने इसको सात भागों में बांटा है, यानी कि बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सात भाग कौन कौन से होते हैं? जैसे मोटी बालू, ठीक है, मोटी बालू के बाद मोटी बालू, मध्यम बालू, ठीक है, और बालू, महीन बालू, अति महीन बालू, और सिल्ट और क्ले, ये सात भागों में इन्होंने बांटा है। उसके बाद यहाँ पर दिया है कि यहाँ पर चार भागों में, चार भागों में भी फर्स्ट ऑप्शन देख रहे हैं, जो चार भाग जो दिया है ये आई एस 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 के अनुसार चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। आई एस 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 क्या होता है? International society of soil science, इसको कहा जाता है। International society of soil science के अनुसार इसको चार भागों में बांटा गया है। तो यहाँ पर यू एस डी ए के अनुसार पूछे सात भागों में, और एक यहाँ है मोलर, मोलर ने इसको दस भागों में बांटा था, ठीक है। मोलर के अनुसार कितने भागों में? दस भागों में बांटा गया है, ये भी आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है घुलनशील लवण किसमें पाए जाते हैं? लवणशील मृदा में, क्षारीय मृदा में, अम्लीय मृदा में या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये आपको याद होना चाहिए, लवणीय मृदा के अंदर लवण, लवणीय मृदा के अंदर क्या होते हैं? लवणशील, इसमें लवण पाए जाते हैं, ठीक है, घुलनशील लवण पाए जाते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। घुलनशील लवण जो किसमें पाए जाते हैं? लवणीय मृदा में पाए जाते हैं, ए ऑप्शन इसमें राइट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है मृदा में कार्बनिक पदार्थ मिलाने पर मृदा के स्थूल घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर बी डी पूछ रहा है, ठीक, बी डी के बारे में, बल्क डेंसिटी के बारे में पूछ रहा है, तो ये आप बताएंगे इसका आंसर क्या हो सकता है। स्थूल घनत्व बढ़ता है, स्थूल घनत्व कम हो जाता है, मृदा के स्थूल घनत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। का, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में काफ़ी बार आया हुआ है, ठीक है। तो स्थूल घनत्व का मतलब होता है कि कार्बनिक पदार्थ मिलाने पर स्थूल घनत्व कम हो जाता है, ये आप याद रखेंगे। स्थूल स्थूल घनत्व जो होता है कार्बनिक पदार्थ मिलाने पर क्या होता है, स्थूल घनत्व उस हमेशा कम हो जाता, ना बढ़ेगा नहीं, ये आप याद रखेंगे। तो इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि स्थूल घनत्व क्या होगा, कम हो जाएगा, बी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगर यहीं हम पूछे कि क्ले का स्थूल घनत्व कितना होता है, ठीक है, क्ले का क्ले का स्थूल घनत्व कितना होता है, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। स्थूल घनत्व जो होगा वो कितना होगा, वो हो जाएगा वन पॉइंट वन हो जाएगा। अगर हम यही बालू का पूछ ले, बालू का स्थूल घनत्व कितना होगा, तो बालू का स्थूल घनत्व जो होगा वन पॉइंट सिक्स होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा बी ऑप्शन राइट है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है गन्ने की किस्मों को विकसित करने के लिए पुष्पन हेतु प्रकाश की अवधि होनी चाहिए, ठीक है। गन्ने की अगर कोई नई किस्म हम विकसित कर रहे हैं तो उसके पुष्पन के लिए कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान यानी कि कितने घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है? प्रकाश यहाँ पे पूछा है, ना कि सेंटीग्रेड पूछा है। तो कितने प्रकाश की आवश्यकता होती है ये आपको बताना है। तो देखते हैं ऑप्शन में आठ से दस घंटे, दस से बारह घंटे, बारह से चौदह घंटे या चौदह से सोलह घंटे। तो इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सी ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। बारह से लेके चौदह घंटे प्रकाश की आवश्यकता होती है गन्ने के पुष्पन के लिए, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। यहाँ यानी कि गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है तो ये आपको याद होना चाहिए। नहीं, गन्ना अनुसंधान केंद्र नहीं, यहाँ पे याद रखेंगे कोयम्बटूर में जो है ये क्या है, कोयम्बटूर के अंदर एस बी आई है, यानी कि शुगर कैन ब्रीडिंग सेंटर है, ये आप याद रखेंगे एस बी आई, इसको कहते हैं शुगर कैन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये कोयम्बटूर के अंदर है जो कि तमिलनाडु के अंदर स्थित है, ये आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा B option, C option correct answer है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह यहाँ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है राजस्थान में गर्मियों का तापमान पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो बताओ फारेनहाइट में कितना डिग्री सेंटीग्रेड, सेंटीग्रेड नहीं है फारेनहाइट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बताना है राजस्थान के गर्मियों के समय 45 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो जाता है, तो बताओ फारेनहाइट में कितना टेम्परेचर होगा, ये आपको बताना है। 103 डिग्री फारेनहाइट, 113 डिग्री फारेनहाइट, 123 डिग्री फारेनहाइट, 133 डिग्री फारेनहाइट। इस प्रकार के क्वेश्चन देकर कभी-कभी कंफ्यूज कर देता है, तो इसके लिए हम याद करेंगे इस सूत्र के द्वारा हम निकाल सकते हैं, यानी कि सेंटीग्रेड को फारेनहाइट में हम इसको निकालेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर सेंटीग्रेड तापमान दिया हुआ है, यानी कि एफ बराबर कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा बटे नौ हो जाएगा, और इसको पैंतालीस इंटू पाँच से इसको काट देंगे तो यहाँ पर नौ हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं, उसके बाद देखेंगे यानी कि एफ, एफ माइनस रहेगा, उसके बाद बत्तीस बटे नौ कितना आ गया, नौ आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे फारेनहाइट माइनस बत्तीस बराबर इक्यासी, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, आगे फारेनहाइट को हम इक्यासी प्लस बत्तीस से जोड़ देंगे तो हमारा फारेनहाइट कितना निकल के आ गया, एक सौ तेरह डिग्री फारेनहाइट निकल के आ गया, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि 113 डिग्री फारेनहाइट। आज का वीडियो हमारा यहीं समाप्त हुआ। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर दोस्तों में शेयर करिए और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करिए। जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं सभी लोगों को धन्यवाद।